Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूँगा कि कई बार आप जब एड्स बनाओगे, राइट, होता क्या है कि search ads बहुत जल्दी अप्रूव हो जाती हैं। जैसे ही आप एड्स बनाओगे वो बहुत ही जल्दी अप्रूव हो जाएगा। बट कई बार क्या होता है कि आप YouTube ads बनाते हो और उनके अप्रूवल में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। जनरली जो YouTube ads हैं वो आपकी with in twenty four business hours approve हो जाती हैं, ठीक है। With in twenty four business hours आपकी YouTube ads approve हो जाती हैं। बट कई बार क्या होगा कि एड्स दो दो दिन, तीन तीन दिन, चार चार दिन, इनफैक्ट एक एक हफ्ते तक अप्रूव नहीं हो पाती, राइट। तो कई बार जो एड्स का अप्रूवल है वो मैनुअली होता है, है ना। और जब एड्स का अप्रूवल मैनुअली होता है तो कई बार बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है। प्लस कई बार इनके YouTube ads में, google ads में सिस्टम ग्लिचेस होते हैं, जिसकी वजह से एड्स को दो दिन, तीन दिन, इनफैक्ट चार चार दिन तक लग जाता है फॉर अप्रूवल। तो ऐसे केस में आपको करना क्या है, इसी के बारे में मैं आपसे बात करूँगा। तो जब आपकी एड्स तीन दिन, चार दिन या दो दिन, मतलब more than twenty four business hour से ज्यादा अगर आपके एड्स पेंडिंग है, अंडर रिव्यू है, तो आपको सिंपल एक काम करना है। यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा है अपने एड अकाउंट के अंदर, हेल्प, राइट। इस बटन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ जाना है गेट हेल्प, ठीक है। गेट हेल्प आपको करना है। देखो आज सैटरडे है तो आज आप बात नहीं कर सकते, चैट नहीं कर सकते। और यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कॉन्टेक्ट अस, आपको एक कॉन्टेक्ट अस का बटन क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है आपको सिंपल एड्स अंडर रिव्यू और आपको यहाँ से करना है नेक्स्ट स्टेप और यहाँ पे सिंपल डाल दो एड रिव्यू रिक्वेस्ट और यहाँ पे कर दो सिंपल नेक्स्ट स्टेप। अभी देखो एक ईमेल का ऑप्शन है, एक चैट क्लोज्ड, अभी चैट बंद है क्योंकि चैट <coughs> खाली मंडे टू फ्राइडे ही चलती है, आप बिजनेस आवर्स के दौरान चैट कर सकते हो। अभी चैट क्लोज है तो चैट का ऑप्शन नहीं है। आप अगर मंडे टू फ्राइडे के बीच में चैट करोगे तो यहाँ पे चैट का ऑप्शन आएगा। आप इनसे बात करिए इनके चैट सपोर्ट से और आप इनको बताओ कि भैया ये मेरा कैंपेन है, ये मेरा एड ग्रुप है, ये अंडर रिव्यू है दो दिन, तीन दिन या चार दिन, जितने दिन से भी है, और ये then आपको मैनुअली उसको ये रिव्यू करेंगे और रिव्यू करके ये आपको आ, मतलब मेल भेज देंगे कि आपकी एड्स अप्रूव हो चुकी हैं। एक चीज आपको ध्यान रखना है कि कभी भी गूगल सपोर्ट से जब आप बात करो तो आपको इनके सजेशंस नहीं मानने हैं। जो गूगल के एग्जीक्यूटिव्स होते हैं ये काफी सारी आपको सजेशंस देंगे कि आप एड ऐसी बना लो, एड वैसी बना लो, बट आपको इनके सजेशंस इंप्लीमेंट नहीं करने। इनको ज्यादा डेप्थ में नॉलेज होती नहीं, मोस्ट ऑफ the times ये आपको बड़े ब्रॉड सजेशंस देते हैं, ऐसे सजेशंस देते हैं जिनसे आपके कैंपेन्स इंप्रूव नहीं होंगे, उल्टा वो और बिगड़ जाएँगे, ठीक है। तो जस्ट आपको इनसे कैंपेन रिव्यू करवाना है, इनके सजेशन नहीं मानने, ठीक है जी। तो जब भी दो दिन तीन दिन आपकी एड्स अंडर रिव्यू हो तो इस तरीके से आप अपनी एड्स को रिव्यू करा सकते हो, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.